आ गे है न अपडेट्स लेने के लिए क्योंकि कुछ दिनों से हम अपडेट्स नहीं फ्रोवाइट कर रहे हैं आज कोई इंट्रो नहीं, कोई वीडियो नहीं, कोई टॉपिक नहीं, सबसे पहले ये बताओ यार PUBG Mobile को इडिया में हम कभ खेल पाएंगे सच में यार, भाई ने सही बोला, ये मजाक ही चल रहा है, हमें मारो, क्योंकि कभी अपडेट आता है, आएगा ये गेम, कभी आता है, नहीं आएगा दोनों के तरफ से अलग-अलग अपडेट्स निकल के आता है, गवर्मेंट का कहना है, कि ये जो गेम में बहुत ही ज़्यादा वाइलेंस है, तो फिर से इसे इंडिया में हम वापस नहीं लाने वाले है, लेकिन PUBG Corporation दूसरी तरफ ऐसे दिखाते हैं, कि कुछ हुआ ही नहीं जिसका नाम है इंडियन गेमिंग, तो आज की इस एपसोड में जो लेटेस्ट अपडेट आया है, PUBG Mobile इंडिया के तरफ से एक न्यू मैनेजर को हायर किया गया है, तो उस अपडेट के बार में सायद आपको पता चल चुआ होगा नहीं पता है, तो इस वीडियो का आपको यह मत सोचने की आपका काम कथम हो चुगा है, वीडियो को ज्यादा स्यादा सेयर कर दो था कि हमारा जो गोल है, इस साल का वो कम्प्रीट होपा है, तो चलो है जल्दी से आगे बढ़ते हैं, तो पिछले कुछ दिनों से हम PUBG Mobile इंडिया से रिलेटेट कोई भी अपडेट आ बताया जा रहा है कि PUBG Mobile को इंडिया में हम नहीं खेल पाएंगे, यह सही मान के चले तो ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि आर फॉजी भी फिलहाल लॉंच होने का नाम ही नहीं ले रहा है, ना ही उसके तरफ से कोई भी ऑफिशल अपडेट आएं कि यह गेम हम कब खेल हम सभी के मन में एक कोश्चिन तो जरूर आता है या दोनों के तरफ से अलग-अलग स्टेटमेंट क्यों आता है, MIT कहते हैं यह गेम लॉंच ही नहीं होगा, लेकिन PUBG कोर्परेशन कहते हैं यह गेम बहुती जल्दी लॉंच होने वाला है, तो यह सब बात बात में करेंगे, इसके वज़र से इनको हायर किया गया है इंडिया में और PUBG कोर्परेशन यह जो स्टेप लिये हैं इससे पता चलता है यह गेम जरूर बापस आएगा, मजाया, तो फिलहाल आपको क्या लगता है यह गेम फिर से बापस आएगा या फिर नहीं कॉमेट करकर जरूर बता सकते है तो इस अपडेट के बारे में भी सायद आपको पता होगा पता था नहीं पता था कॉमेंट करके जरूर बताना तूमीद करते हो यह वीडियो आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आया होगा थोड़ा अलग हटके बनाने की कोशिज किया हूँ एंजॉय कियोगे अपडेट झाल